इसे बनाने के लिए हम बर्दमान का बेबी सॉफ्ट वूल लेंगे और दस नंबर की सलाई उनको हम डबल फूल करेंगे और तो हमने सलाई पे 76 फंदे, 76 फंदे डाल दे हैं, अब हम सभी फंदो को सीधा बुनेंगे तो पहली लाइन में हम सभी फंदे सीधे बुनेंगे इस डिजाइन बहुत ही आसान है और बहुत खुबसुरत है इस कैप में बच्चे का पूरा कान अच्छी तरह ढख जाएगा और ठंड ढगने का डर बिलकुल खटम हो जाएगा कैप डिजाइन बहुत ही अच्छा है और बहुत ही आसान इसे आप पूरा देखिएगा ताकि अच्छी तरह आपको समझ में आए तो हमने पहली लाइन में सभी फंदों को सीधा बुन दिया अब हम रॉंग साइड में आ गया है तो पहले फंदे को ऐसे पर वाइस राई डालेंगे उन दूसरी और करेंगे और सभी फंदों को सीधा बुनेंगे हमें दोनों तरफ से सीधा सीधा बुना है यह हम बॉडर बना रहे हैं दोनों तरफ से हम सीधा सीधा बुनेंगे और हम फ्रंट से भी सीधा बुनेंगे और बैक साइड से भी सीधा बुनेंगे तो उल्टे फंदों की धारियां आ जाएंगे तो हम कुल आठ उल्टे फंदों की धारियां बनाएंगे यानि हम सूला लाइन बुनेंगे तो आठ उल्टे फंदों की धारियां सामने से और आठ पीछे से आ जाएंगे तो मैं सूला लाइन बुन के आपको दिखाती हूँ और मैंने solar line सीधा सीधा बुन लिया जिस से 8 इल्टे फंदों की धारियां सामने से और 8 पीछे से आ गए हैं देखिए 2, 4, 6 और 8 सामने से और 2, 4, 6 और 8 पीछे से आ गए है और इसको नापे तो इसकी लंबाई है 1.25 In तो अब हम को यह हमारा सत्रहमा लाइन है और हम जैसे अभी तक सीधा सीधा बुनते हैं इस लाइन में भी हम सभी फंदों को सीधा बुनेंगे सत्रहमी लाइन में सभी फंदों को सीधा बुनेंगे तो सत्रहमी लाइन में हमने सभी फंदों को सीधा बुन लिया अब यह अठारमी लाइन है और इसमें अब हम सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे अब हम सामने की तरफ से सीधा बुनेंगे और रॉंग साइट से हम सभी फंदों को उल्टा बुनेंगे इस तरह सामने से सीधा और रॉंग साइट से उल्टा बुनते हुए हम तीन इंच लंबा हुने तक यानि बॉर्डर के बाद यह हमारा 1.5 इंच का है, इसके उपर हम 3 इंच का प्लेन बुनेंगे, यानि आगे से सभी फंदे सीधे और पीछे से सभी फंदे उठें, तो 3 इंच कम्प्लीट करके मैं आपको दिखाते हूँ, देखिए फ्रेंट्स, हमने 4 इंच कम्प्लीट कर लिया है, 3 इंच प्लेन और 1.5 इंच का तो हमारा बार्डर है ही, यानि टोटल हो गया, 4 इंच, अब हम फंदों को दिक्रीज करेंगे, तो चलिए देखते हैं कि हम यह कैसे करेंगे, सबसे पहले हम 6 फंदो को सीधा बन लेंगे, 2, 3, 4, 5, 6, 6 फंदों को हमने सीधा बन लिया, अब 2 फंदों को egy साथ लेंगे, और सीधा बनते हुए 2 का एक करेंगे, यहां हमने एक फंदा decrease किया अब next दो फंदो को हम लेंगे और back loop से सीधा बना लेंगे तो यहां पर भे हमने दो काए किया एक फंदा यहां decrease हुआ एक फंदा यह देकरीज हुआ यानि दो फंदा यहां पे घट गए अब फिर हम ग्यारा फंदा सीधा बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और ग्यारा तो ग्यारा फंदा सीधा बनने के बाद फिर हम दो फंदो को एक साथ लेंगे और सीधा बनते हुए दो काए कर लेंगे यहां एक फंदा घट गया फिर नेक्स्ट दो फंदो को हम लेंगे और बैक लूप से हम तो काएक करेंगे तो एक फंदा यहां घट गया यानि यहां पे दो फंदे घट गये फिर नेक्स्ट हम ग्यारा फंदे बुनेंगे फिर हम दो फंदो को लेंगे पहले दूसरे वाले में फिर पहले वाले में सलाई डालेंगे और सीधा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे नेक्स्ट दो फंदो को हम लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे तो यहां पर हमारे चार फंदों से दो फंदे हो गए फिर हम ग्यारा फंदे सीधा बुनेंगे याने ग्यारा फंदे हम सीधा बुनने के बाद दो फंदे घटाते चले जाएंगे फिर हमने 11 फंदे बुन गे अब 2 फंदों को हम एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए 2 का एक करेंगे नेक्स्ट 2 फंदों को लेंगे और बैक लोग से दोनों को सीधा बुनते हुए 2 का एक करेंगे लास्ट में देखिए 6 फंदे बचे हैं तो उन्हें हम सीधा बुलने हुए शुरुआत में भी हमारे पास 6 फंदे थे और लास्ट में भी 6 फंदे आ गया और चलिए देखते हैं कि हमने कितनी जगह इन्हें घटाया है तो देखिए 1, 2, 3, 4 और 5 जगह घटाया है यानि हमारा इस लाइन में 10 फंदे घट गया है तो 45 लाइन में हमने 10 फंदे घटा दिए ये बॉर्डर के बाद ये 29 लाइन है 29 रो है और अगर बॉर्डर को ले के गिने तो ये हमारा 45 लाइन है और जिसमें हमने 10 फंदे घटाया है wrong side से हम सबी फंदों को उल्टा बुन लेंगे wrong side से हमें कोई भी फंदे decrease नहीं करने है wrong side से हमें सिर्फ उल्टा उल्टा ही बुनना है तो यह हमारा 46th row है और इस row में हम सबी फंदों को उल्टा बुनते हुए line complete कर लेंगे अब हम फिर सामने की तरफ हैं और यह हमारा 47th row है 47th row अब की हम 5 फंदे सीधा बुनेंगे 1, 2, 3, 4, 5 फिर 2 फंदों को एक साथ लेंगे सीधा बुनते हुए 2 का एक करेंगे next हम 2 फंदों को लेंगे और back loop से 2 का एक करेंगे फिर 9 फंदे सीधा बुनने के बाद हम 2 फंदों को एक साथ लेंगे सीधा बुनते हुए 2 का एक करेंगे next 2 फंदों को एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए 2 का एक करेंगे तो यहां पर हमने दो फंदा decrease किया पहले हमारे बीच में 11 फंदे थे एक फंदा इधर घट गया और एक फंदा इधर से घट गया तो बीच में बचे 9 फंदे तो हमने दो फंदा यहां घट आया अब फिर हम 9 फंदे सीधा बुनेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 अब देखिए हम फिर यहां फंदा decrease कर रहे हैं वहां पर हम पहुंच रहे हैं यह हमारा main फंदा है और एक फंदा यह साइड में है तो अब इन दोनों फंदों को हम एक साथ लेंगे सीधा बुनते हुए 2 का एक करेंगे अब फिर हमें इस साइड भी एक फंदा गटाना है तो पहले हम देखिए इस में डालेंगे फिर दूसरे वाले में और बैक लूप से हम इसे सीधा बुनेंगे अब फिर 9 फंदा हम सीधा बुन लेंगे फिर 9 फंदा सीधा बुनने के बाद फिर हम देखिए गटाने वाले जगह पे हम आ गए हैं फिर 2 फंदो को एक साथ लेंगे सीधा बुनते हुए 2 का एक करेंगे फिर फंदे को लेंगे नेक्स्ट फंदे को लेंगे और सीधा बुनते हुए बैक लूप से सीधा बुनते हुए दो का एक करेंगे फिर हम नौ फंदे बुनेंगे नौ फंदा बुनने के बाद फिर हम दो फंदो को एक साथ लेंगे सीधा बुनते हुए दो का एक नेक्स दो फंदों को एक साथ लेंगे और बैक लूप से इसे हम दो का एक कर देंगे अब लेकिए लास्ट में पाच फंदे बचेंगे तो उन्हें हम सीधा बुल लेंगे और रॉंग साइट से सब्वे फंदे उल्टें देखिए फ्रेंड्स हम फिर सामने की तरफ हैं और यह हमारा उन्चासवा लाइन है तो अब की हम चार फंदे सीधा बुलेंगे एक दो तीन चार फिर देखिए हमें यहां पर गटाना है तो दो फंदों को एक साथ लेंगे सीधा बुनते हुए दो का एक करेंगे और नेक्स लुप से दो का एक कर लेंगे यहां पर दो फंदे घट गया अब देखिए पिछली लाइन में यहां पर नौ फंदे थे तो एक फंदा इधर घट गया एक फंदा इधर घटेगा पचेंगे बीच में साथ फंदे तो हर सीधी लाइन में हमारे दस फंदे घट रहा हैं और जहां हमने डिवाइट किया हैं, यहां पर दो फंदे घट रहा है, तो हर सीधी लाइन में दो दो फंदे घटते जाएंगे, और बीच के दो फंदे कम हो जाएंगे, तो 47th रो में यहां बीच में 7 फंदे रह गया है, यहां पर दो काए किया, नेक्स्ट दो फंदे हम लेंगे और बैक लूप से तो काए करेंगे, और फिर हम 7 फंदे सीधा बुनेंगे, तो 49th रो में बीच में 7 फंदे हैं, 51th में 51 में 5 फंदे रह जाएंगे, 53 पनवे में 3 फंदे रह जाएंगे, और 55 लाइन में सिर्फ दोनों डिवाइडर के बीच मे एक फंदा रह जाएगा, तो हर सीधी लाइन में हमें फंदे घटाने हैं, हर सीधी लाइन में 10 फंदे घटेंगे, और बैक साइड से हमें सिर्फ उल्टा बुनना है, बैक साइड में हमें कोई फंदे डिक्रिज नहीं करने हैं, हमें सिर्फ उल्टा उल्टा बुनना है, मै में 54 क्प्रीट कर लेती हूं , फिर 55迌 लाइन में मैं आपको दिखाऊंगे ठीक है , हमने 54ा States my six Chaเอ , hyster Value लेते हीा।úe यह हमारा 55 लाइन है। अब एक फंदे को हम slip कर देंगे , ्ब देखिए 2 फंदे हैं , तो और एक साथ लेते हुए , सीधा बनेंगे और फिर next दो फंदो को एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए back loop से दो का एक कर लेंगे फिर एक फंदा सीधा अब फिर देखिए हमारा यहाँ पे हमें फंदे डिक्रीज करने है तो दो फंदो को एक साथ लेंगे सीधा बुनते हुए दो का एक करेंगे नेक्स दो फंदो को हम एक साथ लेंगे और बैक लूप से इसे हम सीधा बुनेंगे फिर एक फंदा बीच में फिर नेक्स दो फंदो को लेंगे सीधा बुनते हुए दो का एक करना है अगले दो फंदो को हम एक साथ लेंगे और बैक लूप से दो का एक करेंगे फिर बीच में एक फंदा देखिए अब एक ही फंदा हमारा बीच में बच रहा है और फिर दो का एक नेक्स्ट दो फंदे लेंगे और बैक लूप से दो का एक करेंगे तो हर सीधी लाइन में हमारे 10 फंदे कम हो रहा है और 55 लाइन में देखिए कम होके सिर्फ 16 फंदे बचे हैं दू, 4, 6, 8, 10, 12, 14 और 16 फंदे बचे हुए हैं अब हम रॉंग साइड में हैं यानि यह हमारा 56 लाइन है सभी फंदो को हम उल्टा बुन लेंगे अब यह हमारा 57 लाइन है और अब हम क्या करेंगे कि दो, दो फंदो को एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए दो का एक करेंगे दो, दो फंदो को एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए दो का एक करेंगे अब दो दो फंदे हम देते जाएंगे और उन्हें हम सीधा बुनते जाएंगे अब रह जाएंगे सिर्फ आठ फंदे हमने सबी फंदों को घटा दिया अब हमारे सलाई पे सिर्फ आठ फंदे रह गया है और इसके साथ ही हमारा टोपी कम्प्लीट होने के कगार पे है तो अब हम धागा थोड़ा लंबा काते लेंगे तो देखिए फ्रांट्स हमारे पास सिर्फ आठ फंदे रह गया है तो हम सुई में धागा डालेंगे और फिर इन आठ फंदो को सुई पे ऐसे कर लेंगे अब जलाई को हटा देंगे और धागे को ऐसे खिछ लेंगे अब हम एक राउंड और इन फंदो में इस धागे को घुमाएंगे सबी फंदो में एक बार और हम ऐसे धागे को घुमाके और खिछ देंगे अब हमें इन्हें सिलना है पहले हम थोड़ा सा पक्का कर लेंगे अब हम इसे उल्टा कर लेंगे और फिर यहां तक सिलाई कर लेंगे एक बारी साइड करेंगे और दिखे जो हमने एज बनाया है उसके बाहरी सिरे को हम ऐसे पकड़ेंगे और सिलते जाएंगे सीधे फंदो की जो धारी दिखाई दे रही है उसमें हम बाहरी सिरे को ऐसे पकड़ेंगे और सिलते चले जाएंगे आसा बेबी कैप देखिए बन के त्यार है आशा है आपको पसंद आया होगा तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब थेंक्स फर वाचिए